सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं hindustan aeronautics शेयर के बारे में। अब स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो बता देता हूं। आज के दिन अगर स्टॉक को देखोगे तो यहाँ पे ढाई परसेंट का हमें अप मूव देखने को मिला है और स्टॉक का जो क्लोजिंग प्राइस रहा है आज वो रहा है four thousand four hundred seventy five rupees का। अब यहाँ पे अगर आपको याद होगा पिछली वीडियो में मैंने आपको स्टॉक को लेकर आपको एक टारगेट दिया था, वो था four thousand eight hundred and eighty six rupees का। आज के दिन में हमें ये टारगेट अचीव होता हुआ देखने को मिला है। अब यहाँ पे स्टॉक में आगे की बात कर लेते हैं, आगे क्या होगा। तो अब यहाँ पे दो सिनेरियो निकल के आ रहे हैं। सबसे पहला तो अगर कल के दिन यहाँ पे four thousand four hundred eighty six rupees का ब्रेकआउट दे देता है, अगर इस लेवल का ब्रेकआउट मिल जाता है ऊपर की साइड तो फिर हमारे लिए यहाँ पे और भी अपमूव देखने को मिलेगा। और फिर जो दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा वो होगा four thousand six hundred ninety nine rupees का। ये टारगेट मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिया था, बट मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि अगर ये टारगेट ब्रेक होता है यहाँ पे, अब हमें फिर ये टारगेट देखने को मिलेगा उसके बाद। तो ये अपसाइड के लिए लेवल्स निकल के आ रहे हैं। इसके अंदर पहला टारगेट हमारा अचीव हो चुका है, दूसरे के लिए अब हम यहाँ पे इसमें देखेंगे। और इसी के साथ साथ दूसरा सिनेरियो डिस्कस कर लेते हैं। अगर कल के दिन यहाँ पे इस एरिया के अराउंड रेड कैंडल बनती है, रेड कैंडल बनती है और क्लोजिंग दे देती है, तो फिर हमारे लिए यहाँ पे स्टॉक में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिल सकती है। और गिरावट आपको कुछ ऐसी बहुत बड़ी गिरावट नहीं देखने को मिलेगी, बट नियरेस्ट इसके सपोर्ट लेवल तक थोड़ा सा स्टॉक नीचे आ सकता है। अब सपोर्ट लेवल कौन सा है, वो है हमारा फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ का। इस लेवल तक यहाँ पे अगर रिजेक्शन मिलता है ऊपर से तो इस लेवल के अराउंड तक आएगा और यहाँ से फिर ऊपर जाने की कोशिश करेगा और अपने रेजिस्टेंस प्राइस को ब्रेक करने की कोशिश करेगा और फिर उसके बाद हमें यहाँ पे इसमें ऊपर के टारगेट देखने को मिलेंगे। तो अभी फिलहाल के लिए इसमें यही लेवल निकल के आ रहे हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।